Hello students, polytechnic libre learning में आप सभी का स्वागत है। तो बच्चों, आज हम बात करने जा रहे हैं IMED यानी industrial management and entrepreneurship development, जिसे हिंदी में हम औद्योगिक प्रबंधन एवं उद्यमिता विकास के नाम से जानते हैं। उसका जो Chapter 9 है, जिसका टाइटल है मिसलेनियस टॉपिक्स। मिसलेनियस टॉपिक्स का मतलब विविध टॉपिक, मतलब इसमें अलग अलग प्रकार के टॉपिक्स को रखा गया है। तो इसको दो पार्ट में या दो सेक्शन में डिवाइड किया गया है, पहला 9.1 और दूसरा 9.2 है। तो 9.1 में ये सिलेबस है, आप देख पा रहे हैं। इसमें TQM है, statistical process control, total employees involvement और जस्ट इन टाइम यानी JIT। तो आइए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले Total Quality Management यानी इसको कहते हैं संपूर्ण गुणवत्ता प्रबंधन या शॉर्ट में कहते हैं TQM। तो हो सकता है परीक्षा में सीधे write short notes on following में करके सिर्फ TQM लिख दे, तो आपको पहले तो पूरा इसको पता होना चाहिए TQM का फुल फॉर्म क्या होता है, Total Quality Management. अब आइए हम इसको हिंदी में संपूर्ण गुणवत्ता प्रबंधन या कई बार कहते हैं समग्र गुणवत्ता प्रबंधन। अब इनके एक एक शब्द को हम देख लेते हैं। जैसे टोटल की हम बात करें तो टोटल माने होता है संपूर्ण या समग्र, इसका मतलब है सभी गतिविधियों से संबंधित। टोटल का मतलब ये निकला। क्वालिटी की बात करें तो मतलब गुणवत्ता, और इसका मतलब होता है ये एक वस्तु या सेवा की विशिष्टता को बताता है, जो क्वालिटी या गुणवत्ता होता है। तीसरा, मैनेजमेंट को हिंदी में कहते हैं प्रबंधन, इसका मतलब है कार्य के संचालन, उसके नियंत्रण एवं निर्देशन इत्यादि में जो तरीके प्रयुक्त होते हैं उसको हम प्रबंधन या मैनेजमेंट के नाम से जानते हैं। तो यदि हम इन तीनों शब्द का अर्थ अलग-अलग समझ लिया तो इसी को अब हमको मिलाकर के लिख देना है। अतः उपरोक्त के आधार पर हम कह सकते हैं कि प्रबंधन के तरीकों से, ठीक है बच्चों, प्रबंधन के तरीकों से सभी कर्मचारियों का सहयोग लेकर, इसमें सभी कर्मचारियों का सहयोग होना चाहिए, तो प्रबंधन के तरीकों से सभी कर्मचारियों का सहयोग लेकर गुणवत्ता में निरंतर सुधार करते रहना ही संपूर्ण गुणवत्ता प्रबंधन कहलाता है। तो ये तीनों शब्दों का जो अर्थ छुपा ए, हमने समझा, उस तीनों को ही मिला करके हमने लिख दिया। इसमें देखिए प्रबंधन भी आया, इसमें गुणवत्ता आया, इसमें संपूर्ण शब्द आया। तो प्रबंधन के तरीकों से सभी कर्मचारियों का सहयोग लेकर गुणवत्ता में निरंतर सुधार करते रहना ही संपूर्ण गुणवत्ता प्रबंधन कहलाता है या TQM यानी Total Quality Management कहलाता है। तो ये जो संपूर्ण गुणवत्ता प्रबंधन या TQM है, ये प्रबंधन के जो पारंपरिक तरीके, मतलब पुराने तरीके जो पहले से चले आ रहे हैं, उनमें परिवर्तन लाता है। अब ये क्या है, ये एक तरह से अगर हम कहें दूसरे सरल शब्दों में तो ये एक प्रबंधन दृष्टिकोण है, यानी मैनेजमेंट अप्रोच है, जो गुणयुक्त उत्पादों या सेवाओं द्वारा ग्राहक संतुष्टि प्रदान करके किसी भी संगठन यानी ऑर्गेनाइजेशन या फिर हम कहें कंपनी को दीर्घकालिक विकास की ओर ले जाता है। ये जो TQM का कॉन्सेप्ट है। अब ये TQM के कॉन्सेप्ट में कौन-कौन से जो मेन पॉइंट्स हैं जो आते हैं जिनको आपको माइंड में बैठा लेना है, यानी जब भी TQM की बात की जाती है तो ये आठ जो पॉइंट्स हैं या हेडिंग्स हैं ये हमेशा माइंड में हमारे आना चाहिए। एक तो पहला है ग्राहक संतुष्टि यानी कस्टमर सेटिस्फेक्शन। पहला जो मेन उद्देश्य होना चाहिए किसी भी कंपनी या संगठन का वो है कस्टमर सेटिस्फैक्शन या ग्राहक संतुष्टि। दूसरा, इसमें समग्र कर्मचारी सहभागिता, Total employee involvement होना चाहिए, यानी कोई ऐसा एम्प्लॉय कर्मचारी किसी भी लेवल का, चाहे ऊपर लेवल का हो चाहे निचले लेवल का हो, अपने आप को अलग थलग महसूस ना करे। प्रत्येक कर्मचारी का जो टारगेट है, जो लक्ष्य होना चाहिए उसके मन में कि हमें कंपनी का जो लक्ष्य है उसको हासिल करना है, उसके प्रति प्रतिबद्धता होना चाहिए। तो प्रत्येक कर्मचारी कंपनी या ऑर्गेनाइजेशन के साथ अपना जुड़ाव महसूस करे और अपनी सहभागिता दे, उसका इन्वॉल्वमेंट रहे, ये बहुत जरूरी है। यदि कर्मचारी असंतुष्ट होगा तो कहीं ना कहीं फिर वो ग्राहकों को भी असंतुष्ट करेगा, गलत बात फैलाएगा और बहुत सारी चीजें ऐसी होंगी जो कहीं ना कहीं कंपनी या किसी संगठन के हित को प्रभावित करेंगी। तीसरा है सतत सुधार यानी कंटिन्यूअस इंप्रूवमेंट, इसमें चलते रहना चाहिए। लीडरशिप या नेतृत्व बहुत जरूरी है, ये बहुत अलग टॉपिक है, इसके बारे में हम अलग चैप्टर में पढ़ चुके हैं। साक्ष्य आधारित निर्णय लेना, इसमें बहुत जरूरी है कि साक्ष्यों के आधार पर डिसीजन लिया जाए या निर्णय लिया जाए। प्रक्रिया दृष्टिकोण अपनाना यानी प्रोसेस अप्रोच अपनाना और संबंध प्रबंधन यानी रिलेशनशिप मैनेजमेंट, ये बहुत जरूरी है, TQM का एक अहम हिस्सा है या एक सिद्धांत है। और आठवां है संचार कौशल, कम्युनिकेशन स्किल बहुत जरूरी है। यदि कम्युनिकेशन किसी भी स्तर पर टूट जाएगा तो वो कहीं ना कहीं क्या होगा, बातों में अवरोध पैदा करेगा। तो कम्युनिकेशन स्किल यानी संचार कौशल इसका एक महत्वपूर्ण प्रिंसिपल या सिद्धांत है। तो ये आठ सिद्धांत हैं जो हमेशा माइंड में आते हैं जब भी हम TQM की बात करते हैं। अब दूसरा इसी में है एक सांख्यिकीय प्रक्रम नियंत्रण, कहते हैं Statistical process control. स्टेटिस्टिकल मतलब सांख्यिकीय, प्रोसेस मतलब प्रक्रम या प्रक्रिया, और नियंत्रण मतलब अंग्रेजी में कंट्रोल कहते हैं। शॉर्ट में इसको लिखते हैं SPC। इस तरीके का और एक मैनेजमेंट कॉन्सेप्ट है SQC, उसको कहते हैं। क्या कहते हैं? SQC। ये बहुत सारी अदर ब्रांच के जैसे मैकेनिकल के या कई बच, कई अन्य बच्चे हैं वो पढ़ते हैं, इलेक्ट्रिकल के भी पढ़ते हैं, दूसरे ब्रांच के भी, लगभग सबको पढ़ाया जाता है। SQC का फुल फॉर्म होता है स्टेटिस्टिकल क्वालिटी कंट्रोल। तो वो क्या होता है, सांख्यिकी गुण नियंत्रण कहलाता है। ये सांख्यिकी प्रक्रम नियंत्रण शब्द में ही राज छुपा है। जब किसी प्रक्रम यानी प्रोसेस को नियंत्रित करने के लिए, इसमें लिखा है ना सांख्यिकीय प्रक्रम नियंत्रण, यानी किसी प्रक्रम को नियंत्रित करने के लिए यदि हम सांख्यिकीय यानी स्टेटिस्टिक्स की तकनीकों का प्रयोग करें तो वो कहलाएगा सांख्यिकीय प्रक्रम नियंत्रण। सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, इसी में लिखा हुआ है, नहीं लिखा है बच्चों। सांख्यिकी का मतलब आप समझते हैं एक डेटा का एक समूह यानी आंकड़ों का एक समूह होता है जो जिसके आधार पर हम किसी निष्कर्ष पर पहुंच सकते हैं। सांख्यिकी के आपने सभी ने गणित में हाई स्कूल में नौवीं में सांख्यिकी के जो फार्मूले लगाना है, मीन निकालना है, औसत ऐसे निकालने का ये सूत्र रखो, और भी कई तरीके के मोड निकालो, उसमें डेटा दिया रहता है, एक से दस तक दिया है, हाइट इतनी है, वेट इतना है, इसका ये करो। तो वो आंकड़े जो होते हैं एक आंकड़ों का समूह है जो किसी निष्कर्ष पर जिसके आधार पर पहुंचा, जैसे सांख्यिकी कहलाता है तो उसके सूत्र होते हैं। सांख्यिकी क्या है, मैथमेटिकल बेस्ड यानी उस गणितीय उसमें सूत्र प्रयोग किए जाते हैं। तो उनका जब प्रयोग किया जाए, लगाया जाए, तो उसके लिए डेटा होना जरूरी है। तो उस डेटा के आधार पर यदि हम उनके सूत्रों का प्रयोग करके हम प्रक्रम को नियंत्रित करें तो वो कहलाने लगेगा सांख्यिकीय प्रक्रम नियंत्रण।
ठीक है बच्चों, तो जब किसी प्रक्रम यानी प्रोसेस को नियंत्रित करने के लिए सांख्यिकीय तकनीकों का प्रयोग किया जाता है तो उसे सांख्यिकीय प्रक्रम नियंत्रण यानी SPC statistical process control कहते हैं। यह सांख्यिकीय गुण नियंत्रण बताया ना एसक्यूसी के समान होता है। कई बार इंटरचेंजेबली भी, कई बार एसपीसी को ही एसक्यूसी भी कहते हैं और एसक्यूसी को ही एसपीसी कह देते हैं, लेकिन कई बार थोड़ा सा अंतर होता है। क्वालिटी कंट्रोल जब हम करते हैं जब उत्पाद बन जाता है और प्रोसेस के दौरान जब हम करते हैं तो उसका नाम हम कर देते हैं एसपीसी। इस तरीके का थोड़ा बहुत अंतर भी होता है और कई बार दोनों को एक ही अर्थ में कई बार प्रयोग भी कर लिया जाता है। तो यह क्या है, एक प्रक्रम नियंत्रण की एक आधुनिक तकनीक है जिसको सांख्यिकीय फॉर्मूलों या सांख्यिकीय तकनीकों का प्रयोग करके क्वालिटी को कहीं ना कहीं यह प्रोसेस को नियंत्रित करने में किया जाता है। अगला तीसरे टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं, सकल कर्मचारी सहभागिता या इसको कहते हैं समग्र कर्मचारी सहभागिता, Total employee involvement. ठीक है बच्चों, टोटल मतलब समग्र या संपूर्ण, हिंदी में सकल भी कहते हैं इसको। एम्प्लॉयज मतलब कर्मचारी, कोई जो किसी कंपनी या संगठन में काम, इन्वॉल्वमेंट मतलब सहभागिता। इसमें नाम से ही चल, पता चल रहा है कि किसी भी जो इंडस्ट्री है या कोई भी आपका ऑर्गेनाइजेशन संगठन है या कंपनी है, उसमें जो भी कर्मचारी काम कर रहे हैं उन सब की सहभागिता होनी चाहिए, जो भी लक्ष्य है कंपनी का। ठीक है बच्चों, उसको हासिल करने के लिए तो यह क्या है, एक मैनेजमेंट का सिद्धांत है या कॉन्सेप्ट है जिसमें किसी कंपनी के सभी कर्मचारियों को निर्णय लेने, समस्याओं का समाधान करने तथा प्लानिंग में शामिल किया जाता है। इसमें क्या किया जाता है, जैसे आपने कोई एक मीटिंग की, कंपनी मैनेजमेंट ने मीटिंग की, उसमें सभी एम्प्लॉयज़ को एकत्रित किया डिपार्टमेंट वाइज किया, मान लीजिए 20 एम्प्लॉय, तो उनसे पूछा जाता है कि भाई आप बताइए आपकी क्या राय है, ये हमारी कंपनी है, कैसे इसका विकास हो सकता है, कैसे हम प्रोडक्ट में इंप्रूवमेंट कर सकते हैं, कैसे हम सर्विस में इंप्रूवमेंट कर सकते हैं। तो कंपनी जब सुझाव देता है, अच्छे सुझाव मिलते हैं तो उनको लागू भी कराया जाता है। तो उससे क्या होता है, एम्प्लॉय अपने आप को जुड़ा हुआ महसूस करता है कि देखो ये कंपनी है, हमसे पूछती भी है, हमारी राय भी लेती है, हमारा फीडबैक भी लेती है कि कस्टमर को सेटिस्फाई सेटिस्फाई कैसे किया जाए, कंपनी को कैसे आगे उसकी ग्रोथ बढ़ाई जाए, उसको और विकसित किया जाए, उसके टारगेट को कैसे पूरा किया जाए। उससे क्या होता है, जब इस तरीके का काम किया जाता है तो जो किसी भी कर्मचारी के अंदर जो इनोवेशन होता है, जो नवाचार, जो एक प्रोसेस उसके माइंड में चलता रहता है, वो भी निकल करके आता है और कर्मचारी बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेते हैं कि अपने सुझावों को देते हैं, उनको लागू किया जाता है तो मैनेजमेंट पीठ थपथपाता है, बोले वेरी गुड, ये कर्मचारी का सुझाव देखो था, हमने लागू किया और इससे कंपनी को फायदा मिला। तो कर्मचारी स्वयं को जुड़ा हुआ महसूस करते हैं जब निर्णय लेने में उनसे पूछा जाता है, उनका फीडबैक लिया जाए, कोई समस्या आ रही है तो उसका समाधान के लिए पूछा जाता है कि बताइए भाई कंपनी में ये इस समय दिक्कत है तो कैसे इसका समाधान किया जा सकता है। तो उनमें से कोई कर्मचारी बहुत अच्छा आइडिया दे देते हैं समाधान करने का, प्लानिंग कोई चल रही है तो उसमें शामिल किया जाता है। तो सिंपल सा इसी में शब्द में ही सारा अर्थ लिखा है कि मैं मैनेजमेंट का एक तो सिद्धांत या कॉन्सेप्ट है जिसमें किसी कंपनी के सभी कर्मचारियों को सकल मतलब देखिए इसी में लिखा टोटल, सभी कर्मचारियों को निर्णय लेने यानी डिसीजन मेकिंग, समस्याओं का समाधान करने यानी प्रॉब्लम सॉल्विंग और प्लानिंग में शामिल किया जाता है। ठीक है बच्चों, इससे क्या होता है, जो कर्मचारी कंपनी के साथ जुड़ाव महसूस करते हैं, जिससे अल्टीमेटली क्या होता है, प्रोडक्टिविटी यानी कि उत्पादकता में वृद्धि होती है। और इससे प्रत्येक कर्मचारी अपनी स्किल को, क्रिएटिव सोच और जो नवाचार है वो यानी इनोवेशन का प्रयोग कंपनी की उन्नति में करता है। जब आप प्रत्येक कर्मचारी को इन्वॉल्व करेंगे तो वो उसमें कहीं ना कहीं क्या होगी, स्किल को उसकी भी, कर्मचारी की भी स्किल निखरेगी, क्रिएटिव सोच निखरेगी और जो उसकी जो इनोवेशन है उसका प्रयोग कहीं ना कहीं कंपनी के हित में या कंपनी की उन्नति में होगा। अब इसकी समग्र कर्मचारी सहभागिता के लाभ जैसे कि अभी ऊपर बताई, उत्पादकता में वृद्धि होती है, कंपनी छोड़ने की दर में कमी, जब कंपनी अपने साथ जुड़ाव महसूस करेगा कंपनी के साथ तो वो कंपनी छोड़ करके कम जाएगा। कर्मचारियों का कौशल विकास होता है, उनके भी कौशल निखर के आएगा, उनके अंदर इनोवेशन होता है, प्रत्येक व्यक्ति के अंदर होता है, उनको मौका दिया जाएगा, स्टेज दिया जाएगा तो प्रतिभा निकल करके आएगी, प्रेरणा यानी मोटिवेशन मिलेगा एक दूसरे से। सकारात्मक कार्य संस्कृति, जो वर्क कल्चर, जो एक अलग चैप्टर पढ़ा था, वहाँ पर पॉजिटिव वर्क कल्चर क्रिएट होगा और लक्ष्य प्राप्ति में जो भी किसी संगठन यानी ऑर्गेनाइजेशन या कंपनी या उद्योग का जो लक्ष्य है वो मदद करने में इसमें आसानी होती है या फिर मदद मिलती है। अब एक बड़ा महत्वपूर्ण जो कि बहुत इंपॉर्टेंट भी है, जस्ट इन टाइम, शॉर्ट में आता है JIT, तो हो सकता है परीक्षा में सीधे लिख दिया जाए JIT, तो JIT का full form just in time आपको पता होना चाहिए। हिंदी में अर्थ देखें, जस्ट इन टाइम मतलब बिल्कुल ठीक समय पर, है ना, सही समय पर या फिर ठीक समय पर, यही अर्थ निकलता है ना। तो बस यही जो अर्थ है यही इसका कॉन्सेप्ट है। तो एक जस्ट इन टाइम के बारे में जब इन्वेंट्री मैनेजमेंट जिस चैप्टर में हम बात कर रहे थे तो उसमें हम JIT की बात किया था, यानी स्टोर मैनेजमेंट, भंडार होता है जिसमें सामग्री मंगाई जाती है, कच्चा माल, अर्धनिर्मित पदार्थ स्टोर किया जाता है, रखा जाता है, संग्रहित किया जाता है, जरूरत पड़ने पर फिर निर्गत किया जाता है। तो ये उसी से जुड़ा हुआ एक कंसेप्ट कॉन्सेप्ट है। तो ये इन्वेंट्री मैनेजमेंट की एक तकनीक है जिसमें किसी सामग्री की आपूर्ति तभी ली जाती है जब उसकी जरूरत होती है। बात समझ रहे हैं? इसमें क्या किया जाता है, कोई भी सामग्री मंगाना है तो वो मंगा करके स्टोर में आएगा, उतरेगा, फिर रखा जाएगा, गिना जाएगा, फिर दुनिया भर का काम होगा, फिर ज़रूरत के आधार पर फिर उसको पहुंचाया जाएगा, भेजा जाएगा। तो क्या हो रहा है, ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट आप ले लीजिए, मटेरियल हैंडलिंग जो इंडस्ट्री के अंदर वो बढ़ रही है, सामग्री की टूट फूट भी हो सकती है। और दूसरा तरीका क्या है, जब उत्पादन कार्य होने वाला है, जैसे कल उत्पादन कार्य होना है, दस बजे से प्रारंभ होना है, तो सीधे नौ बजे तक हम इस तरीके की व्यवस्था करें कि नौ बजे माल सीधा वहीं पर पहुंच जाए जहां पर जो प्रोडक्शन शॉप है। तो इससे क्या होगा, वो जो मटेरियल हैंडलिंग कॉस्ट थी, स्थान घेर रहा था, उतारने चढ़ाने और दुनिया भर का जो काम हो रहा था और समय जो लग रहा था वो सब बच जाएगा। यही इसका JIT का क्या है, कॉन्सेप्ट है। जस्ट इन टाइम मतलब जिस ठीक उसी समय जब हमें ज़रूरत है तभी वो सामान को मंगाया जाता है। तो इसमें क्या है, इन्वेंट्री तकनीक है कि एक जिसमें किसी सामग्री की आपूर्ति तभी ली जाती है जब उसकी ज़रूरत होती है। यानी इसमें इन्वेंट्री अर्थात इन्वेंट्री का मतलब सामग्री का ढेर, तो इसमें सामग्री को क्या है, स्टोर करके या भंडार में न रखकर सीधा जरूरत के समय उचित समय पर उत्पादन स्थल पर ही मंगा लिया जाता है।
एक छोटा सा उदाहरण आप रोज़मर्रा की ज़िंदगी में आपको मैं बताता हूँ। जैसे आपका मोबाइल में यदि कोई प्रॉब्लम हो गई, आप दुकानदार के पास गए, दिखाया, अब आज देख रहे हैं कि बहुत सारी कंपनी के मोबाइल आते हैं और एक ही कंपनी के पचासों मॉडल आते हैं, तो हो सकता है कोई पार्ट बदलना हो उसको तो उसके पास पार्ट ना हो, और हो लेकिन वो बहुत सारे खोल के दिखाएगा, कहेगा, ढूंढेगा, हो सकता है कि देखो मेरे पास इसका है, लेकिन कह दे कि इसका नहीं मिला। तो बच्चों वो जो स्टॉक जमा करके रखे है, बहुत सारे मोबाइल कंपनी के पार्ट रखे, वही कहता है, उसको कहते हैं हम स्टॉक या इन्वेंट्री। वही इन्वेंट्री है ना, लेकिन उसके पास नहीं है तो वो जो सप्लायर है उससे कांटेक्ट होगा तो वो कह देगा कि कल नौ बजे आपका सामान आ जाएगा, आप नौ बजे मोबाइल सुधर करके आप दस बजे ले जाइएगा। क्यों? क्योंकि उसने उससे डायरेक्ट जो सप्लायर है, जो, जो पार्ट्स की सब आप, आपूर्ति करता है, उससे डायरेक्ट कांटेक्ट, वो कहेगा भैया आप कल सीधे मुझे दे जाना, इस इस जो मोबाइल का पार्ट है मुझे चाहिए और ये वाला पार्ट चाहिए, तो वो दे जाएगा, वो लगा कर फिट करके आपको दे देगा। तो यानी ठीक ज़रूरत के समय पर जब ज़रूरत पड़ी उसने उसको मंगवा लिया। तो इसमें यही टेक्निक अपनाई जाती है कि जब ज़रूरत होती है तभी सामग्री की आपूर्ति ली जाती है, ठीक वहीं पर जहां पर हमको ज़रूरत होती है। अब जस्ट इन टाइम के लाभ आप समझ पा रहे होंगे। इन्वेंट्री लागत में कमी आती है, आवश्यक स्थान में कमी आती है। भाई आप स्टोर करके रखेंगे तो जगह घेरेगा ना, आप क्या क्या चीज़ स्टोर कर लोगे, आप सब चीज़ स्टोर नहीं कर सकते ना। पदार्थ हस्तांतरण लागत में कमी आएगी कहीं, और उच्च गुणवत्ता यानी हाई क्वालिटी बनी रहेगी, सामग्री व्यर्थ नहीं होती। होता क्या है, पार्ट्स मंगवा कर उतार कर रखे स्टोर में, फिर निर्गत किए तो टूट फूट की संभावना रहती है और कम निवेश होता है। कम निवेश का मतलब होता है, जैसे मान लीजिए एक आप इन्वेंट्री का भंडार, आपने कोई नया बिजनेस आप शुरू करना चाहते हैं तो आप बहुत सारे स्टॉक विविध प्रकार के मंगा मंगा के भर लो, तो आपके पास बहुत पैसा होगा तो आप तो भर लोगे वहां पर, फिर कस्टमर को दिखाओगे। दूसरा तरीका यह है कि आप बहुत थोड़ा थोड़ा सामान रखो और बाकी दिखाने के लिए उनके मोबाइल में या कंप्यूटर में या कुछ चित्र या कुछ इस तरीके की सैंपल टाइप के रखो, और कस्टमर जब आए तो उसको पसंद करा दो कि देखिए बताइए पसंद कर लीजिए, और फिर जब वो पसंद कर ले कस्टमर की हाँ ये मुझे पसंद है सैंपल, फिर वो ऑर्डर करे कंपनी को कि जिससे सप्लायर को कि भैया इतनी क्वांटिटी में हमको दे जाओ, ये हमारा कस्टमर है, इससे हमारी बात हो गई है। तो उसने क्या किया, इन्वेंट्री में बचत हुई ना, वो ढेर लगा के उसके पास छोटी सी दुकान है, जगह कम है, पैसा उसके पास पहले से नहीं है, तो वो क्यों ढेर लगा रहा है। वो सीधे कंपनी से बात किया, सप्लायर ने सीधा उसको सप्लाई कर दिया, उसने कस्टमर को दे दिया कि भैया ये लीजिए, या सप्लायर से सीधा कह दिया कि भैया इतना मंगवा करके ज़्यादा सामग्री है, सीधे कस्टमर का एड्रेस ये है वहीं पहुंचा देना, लीजिए, उसका भी बेनिफिट हो गया, सप्लायर भी सीधे पहुंचा दिया, सारा चीज़ हो गई, कस्टमर के पास सामान पहुंच गया जो उसको पसंद था। तो अब ये छोटे से उदाहरण से आप समझ गए होंगे कि इन्वेंट्री का क्या मतलब है, JIT यानी जस्ट इन टाइम का क्या मतलब है, यानी ठीक समय पर जब जरूरत होती है तभी सामग्री मंगवाई जाती है, उसकी आपूर्ति ली जाती है, उसको स्टोर करके ढेर नहीं लगाया जाता है।
जस्ट इन टाइम के अलावा भी कुछ हैं। अब जैसे जोखिम ज़्यादा है, मान लीजिए कल इस उत्पादन शुरू होना है दस बजे, तो हमारा तो ये है ना जस्ट इन टाइम मतलब उत्पादन शुरू होने के ठीक पहले सामग्री पहुँच जाए। अब मान लीजिए ट्रक से सामान आ रहा है, हमने तो आइडियली मान लिया कि नौ बजे तक, आठ बजे तक, सुबह चार बजे तक पहुँच जाएगा। मान लीजिए ट्रक में कोई दिक्कत हो गई, कोई बात हो गई, तो अगर वो नहीं पहुँच पाया तो वहाँ पर जोखिम है ना, रास्ते में जोखिम है, कोई एक्सीडेंट हो गया, दुर्घटना हो गई, टायर पंक्चर हो गया, तो दस बजे का मान लीजिए ग्यारह बजे पहुँचा तो एक घंटे तो प्रोडक्शन डिले हो गया ना। तो इसमें जोखिम भी कहीं ना कहीं है। समय सीमा पर नियंत्रण नहीं है। समय सीमा पर भाई बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं जिसमें नियंत्रण नहीं रह पाता है। भाई क्या है, कोई हड़ताल हो जाए किसी चीज़ की, कुछ हो जाए, आपके पास सामग्री बिल्कुल नहीं स्टोर करके आपने रखी, आप भरोसे हैं कि सीधे मंगाएंगे कर देंगे, अब कोई टाइम लिमिट नहीं है तो क्या करेंगे। अधिक प्लानिंग की आवश्यकता होती है, प्लानिंग बहुत हाई लेवल की होनी चाहिए JIT स्टार्ट करने के लिए। और सप्लायर पर निर्भरता ज़्यादा होती है, पूरा सप्लायर पर अच्छे संबंधों पर निर्भर करती है कि हाँ भैया सप्लायर ये आश्वासन देता है कि आप चिंता मत करो, आपके यहाँ जब भी उत्पादन कार्य शुरू होने वाला होगा मैं सामान की सप्लाई कर दूंगा, आप परेशान मत होइए। जैसे अगर हम किसी के यहाँ मान लीजिए ईंट देखने जाएं, हमको घर बनाने के लिए ईंटों की ज़रूरत हो, तो वो उसके पास जाएं और वो दुकानदार ईंट तो सैंपल दिखाए, लेकिन कहे अभी मेरे पास नहीं, आप बताइए आपका उत्पादन कार्य घर बनना कब से शुरू होना है, तो आप बताओ कि मेरा घर बनना बीस तारीख से शुरू होना है, तो वो कहे आप परेशान मत होइए, उन्नीस तारीख को शाम को आपके घर ये सप्लाई या मटेरियल पहुँच जाएगा। तो आप कहोगे वेरी गुड भाई, हमें क्या दिक्कत है, आप समय पर हमको पहुँचा दीजिएगा, बात खत्म हो गई। तो ये सारी चीज़ें जो होती हैं, तो सप्लायर जो होता है उस पर निर्भरता ज़्यादा रहती है, और वो धोखा दे जाए, मान लीजिए ना कर पाए जानबूझकर या गलती से, तो उसमें क्या होता है कई बार दिक्कत हो सकती है। तो ये कुछ इसके अलाव भी हैं। अब हम बात कर लेते हैं दूसरा जो इसका सेक्शन है वो है 9.2, इसको कहते हैं IPR। इसका फुल फॉर्म होता है इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट, इसको हिंदी में कहते हैं बौद्धिक संपदा अधिकार। तो इंटेलेक्चुअल जो प्रॉपर्टी राइट होते हैं, जो बौद्धिक संपदा अधिकार होते हैं, ये तीन तरह के होते हैं। ये अभी हम बात करेंगे, इसमें ये भी आपके सिलेबस में है, कॉपीराइट हो गया, trademark हो गया, पेटेंट हो गया, तो ये सारा चीज़ हम बात करेंगे। तो बौद्धिक संपदा अधिकार होते हैं, तो ऐसे कानूनी अधिकार हैं जो किसी व्यक्ति को उसके द्वारा रचित किताबों, कविताओं, आविष्कारों, कलाकृतियों, प्रतीकों इत्यादि पर एक निश्चित समय के लिए प्राप्त होते हैं। तो ये क्या है, इंटेलेक्चुअल नाम से ही पता चल रहा है, बौद्धिक संपदा अधिकार। तो अधिकार में शब्द में आप जाइए तो अधिकार का मतलब ये एक कानूनी अधिकार है जो किसी व्यक्ति को दिए जाते हैं। बौद्धिक संपदा मतलब इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी मतलब जो आपके माइंड से किसी व्यक्ति, कोई व्यक्ति क्रिएट हुए तो उसके माइंड से निकली हुई कोई भी चीज़, वो किताब हो सकती है। मान लीजिए किसी व्यक्ति ने कोई बहुत अच्छी किताब लिखी, किसी व्यक्ति ने बहुत अच्छी चित्रकारी की, किसी व्यक्ति ने कोई आविष्कार किया, किसी व्यक्ति ने एक ऐसा सॉल्यूशन तलाशा जो किसी समस्या का समाधान कर सकता है, किसी व्यक्ति ने कोई मूर्ति बनाई बहुत सुंदर सी, तो ये क्या है, उसकी बुद्धि से निकली हुई चीजें हैं ना, तो उसको उसका उसका उस पर अधिकार होना चाहिए था कि कोई दूसरा व्यक्ति उसकी नकल ना करने पाए, तो उसको कहते हैं बौद्धिक संपदा अधिकार। तो इसको सीधे शब्दों से ही अगर हम जाएं तो ये कानूनी अधिकार होते हैं जो किसी व्यक्ति की जो बौद्धिक क्षमता है या जो बुद्धि से निकली हुई चीज़ें हैं, जैसे उनके द्वारा कोई रचित किताबें, कविता, आविष्कार, कलाकृति, प्रतीक इत्यादि पर एक निश्चित समय के लिए प्राप्त होते हैं। फिर से कह रहा हूँ, ऐसे कानूनी अधिकार हैं ये जिसकी हम बात कर रहे हैं, बौद्धिक संपदा अधिकार, जो किसी व्यक्ति को उसके द्वारा रचित किताबों, किताबें जो हम रोज पढ़ते हैं ज़िंदगी में, अपनी कविताएँ आप देखते होंगे बहुत, तो कवि का नाम भी लिया जाता है ना, कोई कविता जैसे रामधारी सिंह दिनकर जी थे, उनकी कविता फेमस है। अब कोई उनकी कविता लेकर के कह दे कि ये कविता मैंने लिखी है, तो ये क्या हुआ, उनकी बौद्धिक संपदा का उल्लंघन हो गया ना बेटा। तो किताबें, कविताएं, आविष्कार जो होते हैं, कलाकृतियाँ होती हैं, प्रतीक होते हैं यानी चिन्ह होते हैं इत्यादि पर एक निश्चित समय के लिए प्राप्त होते हैं, उसको कहते हैं बौद्धिक संपदा अधिकार या IPR. भारत में बौद्धिक संपदा अधिकारों के लिए संरक्षण के लिए भी विविध कानून बने हैं और पूरी दुनिया में बने हैं। बौद्धिक संपदा अधिकार के प्रकारों की बात करें तो ये तीन प्रकार के जनरली होते हैं। कॉपीराइट एक होते हैं, एक पेटेंट और एक होते हैं ट्रेडमार्क। इनका आपने नाम भी सुना होगा कहीं ना कहीं। अब कॉपीराइट क्या होते हैं? कॉपीराइट के जैसे होता है ना, कॉपी करने का अधिक, जैसे आपका कोई अगर आपने किताब लिखी तो उस पर आपका अधिकार है और अब आपको वो कोई कोई दूसरा व्यक्ति उसकी कॉपी नहीं कर सकता है, यानी कॉपी ना करने का उसको क्या है, अधिकार प्राप्त है। तो ये एक बौद्धिक संपदा अधिकार है। सबसे पहला तो ये लिख लेना है, तीनों चूंकि एक उसके बौद्धिक संपदा अधिकार के प्रकार हैं, तो यह एक बौद्धिक संपदा अधिकार है जिसमें किसी व्यक्ति को उसके द्वारा रचित किताबों, आप देखिए जैसे आप किताब जो पढ़ते हैं उसमें आप देखिए कॉपीराइट स्टेटमेंट लिखा होता है कि इस पुस्तक का कोई भी अंश किसी भी माध्यम से ना तो किसी फोटोकॉपी की जा सकती है, यानी रिप्रोडक्शन उसको बोलते हैं, ना स्कैन करके स्टोर किया जा सकता है मोबाइल में या कंप्यूटर में, और ना ही किसी तरीके का इसको भेजा जा सकता है किसी भी माध्यम से। तो ये कहलाता है कॉपीराइट। तो यह एक बौद्धिक संपदा है, अधिकार है, जिसमें किसी व्यक्ति को उसके द्वारा किताब हो गई, चित्रकारी की, संगीत जैसे म्यूजिक जो होता है यूट्यूब में सब जानते हैं, आजकल यूट्यूब से जुड़े हैं उनको पता है किसी का संगीत आजकल इस्तेमाल कर लोगे कॉपीराइटेड है तो तुरंत चैनल बंद हो जाता है या नोटिस आ जाता है। मूवी, कंप्यूटर प्रोग्राम इत्यादि पर एक निश्चित समय के लिए प्राप्त होते हैं। ठीक है, तो ये मान लीजिए किसी व्यक्ति ने कोई अपनी बुद्धि से कोई चीज़ बनाई, किताब लिखी, चित्रकारी की, संगीत बनाया, मूवी बनाई, कंप्यूटर प्रोग्राम विकसित किया, तो उसका एक अधिकार उसको दे दिया जाता है कि इस पर आपका अधिकार है, कोई व्यक्ति इसकी कॉपी नहीं कर सकता है या इसका दुरुपयोग नहीं कर सकता है जब तक आप ना चाहें। तो ये कॉपीराइट पता चल गया, ये एक बौद्धिक संपदा अधिकार है जिसमें किसी व्यक्ति को उसके द्वारा रचित किताबों, चित्रकारी, संगीत, मूवी, कंप्यूटर प्रोग्राम इत्यादि पर एक निश्चित समय के लिए प्राप्त होते हैं ये अधिकार। कॉपीराइट के अंतर्गत प्राप्त अधिकार क्या होते हैं? एक तो आर्थिक अधिकार प्राप्त होते हैं, फाइनेंशियल राइट्स। तो इसके अंतर्गत किसी व्यक्ति को दूसरे व्यक्ति द्वारा रचित सामग्री का प्रयोग करने पर पैसे देने होते हैं। तो जो व्यक्ति, जैसे किताब जिसने लिखी लेखक ने, तो जिस कंपनी ने छापी है तो वो उनको शेयर देते हैं, जितनी किताबें बिकती हैं उसी हिसाब से उनको शेयर दिया जाता है, पैसा उनको जाता है। तो जितनी ज़्यादा किताबें बिचेंगी वही रचयिता या लेखक को उतना ही ज़्यादा मिले। कविताओं का संग्रह है, किसी ने अगर लिखा तो वो जितनी बिकेंगी वो रचयिता या उसको जो कविताकार है जिसने लिखी है उसको जाएगा। तो ये बच्चों क्या होता है कि जो भी प्रयोग करते हैं, ये संगीत किसी ने बनाया, यूट्यूब पे चल रहा है या कोई भी प्रयोग कर रहा है तो उसको पैसे जाते हैं, जो उसको बनाता है, गाने लिखता है, जो म्यूजिक देता है, धुन देता है, जो किताब लिखता है, कविता लिखता है, कोई भी पत्रिका लिखता है, तो ये उसका आर्थिक अधिकार होता है उस पर, और वो पैसे लेकर के किसी को भी उसको दे सकता है, अधिकार दे सकता है कि हाँ आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। तो अवांछित तरीके से कोई भी उसको प्रयोग नहीं कर सकता है, ना उसको कॉपी कर सकता है। नैतिक अधिकार क्या है? मोरल राइट्स। इसके तहत किसी रचनाकार के पैसे के अलावा अन्य हितों का संरक्षण किया जाता है। जैसे कई बार क्या होता है कि किसी की कॉपी करके कोई दूसरा व्यक्ति पैसे के अलावा अन्य तरीके से ही प्रयोग करता है, अपना नाम उसमें एंटर कर देता है कि ये मैंने लिखा है या इस तरीके से किया है। तो इस तरीके की चीज़ों से भी उसको संरक्षण प्राप्त होता है रचनाकार को। इसको नैतिक अधिकार या मोरल राइट्स कहते हैं। या कई बार क्या होता है, कोई चीज़ किसी ने लिखी तो उसको कोट किया जाता है। जैसे तो हमेशा जब कोट किया जाता है, किसी चीज़ को उद्धृत किया जाता है तो उसका नाम लिया जाता है कि ये फला व्यक्ति की रचना है। तो इस तरीके से भी जरूरी होता है कि भाई अगर आप किसी व्यक्ति, किसी रचनाकार की, किसी कहानीकार, फिल्मकार, कोई किताब लेखक की अगर कोई चीज़ कोट कर रहे हैं तो उसको उसका नाम दिया जाए कि या ये फला व्यक्ति का ये चीज़ है जो मैं कोट कर रहा हूँ, तो इससे उस व्यक्ति का नाम होता है। तो ये चीज़ भी इसमें ध्यान रखी जाती है। दूसरा महत्वपूर्ण चीज़ है पेटेंट। पेटेंट आप सभी जानते हैं। पेटेंट क्या है? ये भी एक बौद्धिक संपदा अधिकार है जो किसी आविष्कार के लिए किसी व्यक्ति को दिया जाता है। जैसे कि आपने अगर कोई आविष्कार कर लिया तो एक पेटेंट की एक प्रोसेस होती है, एप्लीकेशन फाइल करिए, वो पेटेंट आपको मिल जाएगा, तो आपका उसका एक छत्र राज हो जाएगा। फिर कोई उस पेटेंट को कोई कॉपी उसकी डुप्लीकेसी नहीं कर सकता है। यदि वो ऐसा करता है तो उसको बहुत सारे प्रावधान बने हैं, उनका प्रयोग वो करके उसके अगेंस्ट में कर सकता है। लेकिन वो अपनी इच्छा से उस पेटेंट का उपयोग करने को, कोई मॉडल बनाने को, मैन्युफैक्चरिंग के लिए दे सकता है, उसके बदले में उसको पारितोषिक के रूप में पैसा मिलता है, एक बड़ी रकम भी मिलती है। तो पेटेंट क्या है? एक बौद्धिक संपदा अधिकार है जिसमें किसी व्यक्ति को उसके द्वारा किए गए आविष्कार के लिए विशेष अधिकार दिए जाते हैं। ठीक है बच्चों, तो पेटेंट जारी होने के बाद कोई भी अन्य व्यक्ति या संगठन आविष्कार करने वाली व्यक्ति की अनुमति के बिना उस पेटेंट का निर्माण या नकल नहीं कर सकते हैं। जैसे एक उदाहरण के लिए बल्ब का ले लीजिए, जैसे थॉमस एल्वा एडिसन के नाम पे वो पेटेंट है। ठीक है बच्चों, तो उसको कोई अन्य व्यक्ति उनकी बिना अनुमति के बल्ब नहीं बना सकता है। कोई बल्ब बनाने वाली कंपनी होगी तो उनसे अधिकार लेगी कि हाँ भाई ये उनको हम इसको बनाना चाहते हैं आपके हिसाब से जो तरीका है बल्ब का, और हम आपको इसके बदले में इतना पैसा देंगे। तो बिना अगर किसी ने पेटेंट करा ली है कोई चीज़ आविष्कार को, तो बिना उसकी अनुमति के वो चीज़ फिर बाजार में नहीं बन सकती है, ना उसका निर्माण हो सकता है बिना आविष्कारक की अनुमति के।
तो पेटेंट उपयोग की अनुमति देने पर यदि कोई व्यक्ति स्वेच्छा से किसी को देना चाहे, हाँ आप भाई ये मैंने आविष्कार किया है, आप इसका आविष्कार का उत्पादन करिए, प्रोडक्ट बनाइए, बेचिए, कोई कंपनी बनाती है तो वो उस आविष्कारक को उसके बदले में एक बड़ी धनराशि देता है पारितोषिक के रूप में कि प्रति वर्ष या इतने प्रोडक्ट के हिसाब से जो भी उनके बीच में एग्रीमेंट हो कि हम आपको देंगे, ये आप हमको उत्पादन करने दीजिए। सामान्यतः पेटेंट 20 वर्ष की अवधि के लिए दिया जाता है, उसके बाद फिर उसका उत्पादन कार्य शुरू होता है। तो इसके बहुत सारे नियम शर्तें होती हैं, लंबी चौड़ी इसकी प्रोसेस होती है, बहुत सारे इसमें जो सेक्शंस भी बने होते हैं उनको पढ़ना होता है कि सब चीज़ों का पेटेंट नहीं कराया जा सकता। कुछ चीज़ें भले ही आपकी इनोवेशन है लेकिन किसी के मानव स्वास्थ्य से या कोई चीज़ ऐसी है जो बहुत ही सेंसिटिव है उससे आप नहीं करा सकते हैं। तो ये सब चीज़ें भी होती हैं जो प्रत्येक देश में होता है। इंडिया में भी इसके लिए बाकायदे कानून बने हैं, लोग पेटेंट फाइल करते हैं, उनको पेटेंट का अधिकार भी मिलता है, उसका सर्टिफिकेट भी मिलता है। तो ये प्रोसेस है, आप ऑफिशियल वेबसाइट को विजिट करके इसके बारे में और जान सकते हैं। पेटेंट के कुछ उदाहरण जैसे बल्ब का पेटेंट थॉमस एल्वा एडिसन के पास, टेलीफोन का आपको पता है, आंतरिक दहन इंजन, इंटरनल कम्बशन इंजन आपको पता है, सब आप पढ़ते हैं। तो ये सारे जो उत्पाद हैं इनके क्या है, पेटेंट कराए गए थे जब ये बने थे। तो आज के समय में आप सभी जानते हैं। तो ये पेटेंट के एक उदाहरण है। इस तरीके से कोई भी उत्पाद होता है, आविष्कार होता है, तो उसका लोग पेटेंट करा लेते हैं ताकि दूसरा नकल करके अपना नाम ना करने पाए। तीसरा हम महत्वपूर्ण उस पर बात कर रहे हैं IPR के अंतर्गत trademark की। ट्रेड का हम समझ लेते हैं, ट्रेड माने होता है व्यवसाय या उद्यम, और मार्क माने होता है प्रतीक, या उसको हम चिन्ह भी कह सकते हैं या उसको संकेत भी कह सकते हैं। तो इससे नाम से नहीं पता चल रहा है कि किसी भी उद्यम का ये एक विशेष संकेत होता है जो उसको अना दूसरे उद्यम से अलग करता है, यानी जो उसकी अलग पहचान बनाता है। बात है। तो इसको trademark को सीधा सीधा समझ लीजिए चिन्ह द्वारा। जैसे बीएसएनएल का एक लोगो है तो बिल्कुल सबसे अलग है। बीएसएनएल का लोगो आप देख के पहचान सकते हैं कि हाँ ये भाई बीएसएनएल का लोगो है। अब बीएसएनएल लोगो यदि उसको trademark ना कराए तो कोई भी उसको कॉपी कर लेगा, सेम बना करके अपनी कंपनी का नाम लिख लेगा, कह देगा ये अब मेरा लोगो बन गया। ठीक है बच्चों, तो trademark ये भी क्या है, एक बौद्धिक संपदा अधिकार के अंतर्गत आता है। और trademark क्या होता है, एक प्रतीक यानी साइन होता है। पता नहीं प्रतीक कह लीजिए, चाहे चिन्ह कह लीजिए, चाहे संकेत, अंग्रेजी में साइन कहेंगे, जो किसी उद्यम के उत्पाद पर भी और सेवाओं को दूसरे उद्यम से अलग करता है, यानी जो एक अलग पहचान बनाता है। जैसे एक बीएसएनएल का स्लोगन था या और भी कंपनीज इस तरीके के एयरटेल वाले, जियो वाले स्लोगन देते रहे। जैसे एक था ना, कर लो दुनिया मुट्ठी में, आपने सुना होगा। तो ये क्या है, एक तरह का ये trademark बन गया कि इस फला कंपनी का ये कर लो दुनिया मुट्ठी में, ये उस कंपनी का trademark है। या जैसे कोई न्यूज़ चैनल आपको रखे आगे, उन्होंने अपने चैनल का लोगो बनाया, नीचे आपको रखे आगे, तो ये क्या है, उन्होंने trademark उसको पंजीकरण करा लिया, अब ये उनकी पहचान बन गया, अब दूसरा कोई उसको नहीं करा सकता। या लिख लिया सबसे तेज, या कुछ इस तरीके का स्लोगन प्रयोग कर लिया। तो अलग अलग बड़ी बड़ी कंपनियां, चाहे कोका कोला का ले लीजिए, पेप्सी का ले लीजिए, उनके अलग सिंबल होते हैं ना, आपने देखे होंगे, एक अलग लोगो होती है, उनकी एक अलग पहचान होती है, अलग से स्लोगन इस तरीके के दिए जाते हैं जो स्पेसिफिक उसी कंपनी के लिए प्रयोग होते हैं। आदमी स्लोगन सुन के बता देता है कि ये तो उस कंपनी का है। तो इसी को कहते हैं trademark, जो ऐसा चिन्ह प्रतीक जो किसी कंपनी या किसी उद्यम के उत्पाद या सेवाओं को दूसरे उद्यम से बिल्कुल अलग करता है, वो कहलाता है trademark. नाम से ही पता चला, ट्रेड मतलब उद्यम और मार्क मतलब प्रतीक या चिन्ह, यानी किसी उद्यम या कंपनी का ऐसा प्रतीक या चिन्ह या संकेत जो उसे दूसरी कंपनी के उत्पाद एवं सेवाओं से अलग करता है, वो trademark कहलाता है। जैसे किसी कंपनी का लोगो हो गया, स्लोगन जो कंपनी वाले देते हैं उसका trademark करा लेते हैं, तो trademark भी पंजीकृत होता है, इसके लिए पूरी प्रोसेस होती है। गवर्नमेंट इसमें पूरा उसमें वेबसाइट बनी हुई है, उसमें कोई भी अपने trademark को रजिस्टर्ड या पंजीकृत करा सकता है। अब बच्चों ये जो IPR है इसमें उल्लंघन के उदाहरण, अब इसके जैसे महत्व है, ये उल्लंघन के उदाहरण जब हम समझ लेंगे तो हम इसके महत्व को भी लिख सकते हैं। अब ये जैसे बौद्धिक संपदा जो ये बने हैं, बौद्धिक संपदा कानून बना है, बौद्धिक संपदा राइट्स बने हैं, अधिकार बने हैं, तो उनके उनका महत्व क्या है आप समझिए। कोई व्यक्ति ने क्रिएटिव रचना की, मान लीजिए आपने कोई कविता लिखी, आप क्रिएटिव हैं, कविताएँ लिखी रहती हैं, अब आपने कविता लिखी और आपने कहीं उसको डाल दिया, छाप दिया, या दूसरे आपके दोस्त ने उसको देख लिया और उसने क्या किया, उसको कॉपी किया धीरे से और अपना नाम लिख के कि ये कविता तो मैंने लिखी, अपना नाम छपवाने लगा। तो आपके मन में ये नहीं आएगा कि बताओ ये मेरी क्रिएटिविटी थी और ये अपना नाम लगाए घूम रहा है। जैसे नेट से हम लोग क्या करते हैं, जैसे कई बच्चे क्या करते हैं, उनको इतनी समझ नहीं होती है, किसी रचनाकार की नेट में सर्च किया गूगल में, कोई कविता मिली, कविता लिखा और नीचे अपना नाम लिख दिया, मतलब ये दर्शाना चाह रहे हैं कि ये कविता मेरी लिखी हुई, जबकि वो कविता लिखी हुई आपकी नहीं है, वो किसकी है, वो दूसरे कोई रचनाकार हैं, कविताकार हैं, उन्होंने लिखी है। तो इस तरीके से हम लोग क्या करते हैं, कहीं ना कहीं आए दिन बौद्धिक संपदा जो अधिकार हैं उनका हम उल्लंघन करते हैं। तो इन, उसको अंग्रेजी में कहते हैं उल्लंघन को इन्फ्रिंजमेंट्स, यानी एग्जाम्पल्स ऑफ IPR इन्फ्रिंजमेंट। तो हम दैनिक जीवन में देखिए कैसे हम इन्फ्रिंजमेंट करते हैं, सभी लोग इसको जरूर समझने की जरूरत है। जैसे किसी किताब है आपके पास, कई बच्चे क्या करते हैं, किताब ना खरीद कर उसकी फोटोकॉपी करा लेते हैं। तो किताब की फोटोकॉपी करना, उसको स्कैन करके कंप्यूटर में स्कैन की हुई किताबें हम मोबाइल पर एक दूसरे को फॉरवर्ड करते हैं या फिर उसको कंप्यूटर में अपने सेव करके रखते हैं, तो ये सब कॉपीराइट का उल्लंघन है। आप फोटोकॉपी करा लिए, स्कैन करा लिए, तो जो लेखक था उस किताब का, उसकी किताब नहीं बिकी तो उसको कहीं ना कहीं क्या हुआ, नुकसान हुआ, उस कंपनी को नुकसान हुआ जो उस किताब को छापता है, तो पैसे का कहीं ना कहीं वो हुआ, उनके अधिकारों पर प्रभाव पड़ा। आपने नकल किया, आपने गलत काम किया, तो वो देखिए क्या है, उल्लंघन है आपका बौद्धिक संपदा अधिकारों <clears throat> अधिकारों का। दूसरा है किसी वेबसाइट से अनाधिकृत तरीके से किताबें, पत्रिका इत्यादि डाउनलोड करना। हम लोग नेट पे जाते हैं, किसी किताब को हमको चाहिए तो सर्च करते हैं और पीडीएफ फॉर्मेट में मिल जाता है, हम सीधे डाउनलोड कर लेते हैं। तो वो क्या तरीका है, अनाधिकृत तरीका है, अनऑथराइज तरीका है। वो कंपनी ने तो फ्री नहीं दी है, आप उसको दूसरी वेबसाइट से पायरेटेड कॉपी डाउनलोड कर रहे हैं, उससे क्या हो रहा है, उस कंपनी और लेखक को नुकसान हो रहा है। तो वो भी एक क्या है, कॉपीराइट इन्फ्रिंजमेंट है या बौद्धिक संपदा उल्लंघन का एक आपका उदाहरण है।
यूट्यूब में आप सब जानते होंगे कि यूट्यूब वीडियो में कॉपीराइट गानों या संगीत का उपयोग करना, कोई गाना बहुत फेमस है, संगीत बहुत फेमस है, आप जो है तो यूट्यूब के वीडियो में लगा लेते हैं तो कई बार चैनल तक लोगों के बंद हो गए, वीडियो डिलीट करना पड़ा, क्योंकि कॉपीराइट गाना आप लगाए हैं, वो जिसने जिसका गाना है, जिस पर उस गाने पर जिसका अधिकार है, वो आपको नोटिस भेज देगा, आपको तुरंत बंद करना पड़ेगा, डिलीट करना पड़ेगा, या आपको हो सकता है कोई इस तरीके का आप कॉपीराइट स्ट्राइक भी दे दे या इस तरीके का आप पे कार्रवाई की भी बात करें। तीस अगला है उदाहरण, थिएटर में मूवी रिकॉर्ड करना। आप कहीं मूवी थिएटर में टॉकीज़ में गए, वहाँ पर और मूवी जो चल रही है उसको अपने कैमरे से, मोबाइल से रिकॉर्ड किया, फिर ताकि दूसरे को आप बेच सकें या दिखा सकें, तो ये क्या है, ये कॉपीराइट आपका जो भी बौद्धिक संपदा अधिकार है उनका उल्लंघन है, इन्फ्रिंजमेंट है। किसी कंपनी के trademark जैसे लोगो, वाक इत्यादि का प्रयोग करना। जैसे हम लोग गलती करते हैं, कोई यूट्यूब चैनल वाले अपना जो ए, ए, कोई भी कहीं लिख देते हैं या उनके लोगों का प्रयोग कर लेते हैं जो, तो वो वो चीज़ पूरी तरीके से गलत है। जैसे यूट्यूब बैनर पर हो गया और यूट्यूब का इस तरीके से जो भी आपका कहीं भी अगर आप प्रयोग करते हैं, नाम लिखते हैं या उनके स्लोगन का प्रयोग करते हैं, तो वो क्या है, कहीं ना कहीं वो जो उनके अधिकार हैं, बौद्धिक संपदा अधिकार, उसका उल्लंघन या फिर इन्फ्रिंजमेंट है, तो हमको इसको नहीं करना चाहिए। ठीक है बच्चों, जैसे आपने देखा होगा यूट्यूब में थंबनेल बनाते हैं ना जो लोग, तो किसी भी कंपनी का जैसे उन्होंने नाम लिख दिया, लोगो बना दिया, डिजाइन लिख दिया, बना दिया, तो वो सब चीज़ें गलत होती हैं और वो कहीं ना कहीं ये, ये जो बौद्धिक संपदा अधिकार हैं उनका उल्लंघन होता है। दूसरा है किसी दूसरे की फ़ोटो, चित्रकारी इत्यादि का बिना अनुमति, बिना उसकी अनुमति के उसने अनुमति नहीं दी और हम प्रयोग कर रहे हैं, तो फिर क्या होता है, वो चीज़ कहीं ना कहीं बौद्धिक संपदा कानूनों का उल्लंघन होता है। लेकिन इसमें कुछ शर्तें भी होती हैं, तो चूंकि वो सिलेबस में नहीं है, शर्तें ये होती हैं कि जैसे अगर मान लीजिए, अगर ए, उसको कहते हैं ना कि इस्तेमाल सही, उसके लिए आप रेफरेंस के रूप में किसी चीज़ को दे सकते हैं, बता सकते हैं, उदाहरण दे सकते हैं, तो उसमें कोई दिक्कत नहीं है। और लेकिन उसको प्रॉपर तरीके से जो तरीका है बताने का, जो उनको रेफरेंस देने का, वो आपको पता होना चाहिए और सही तरीके से रेफरेंस दे करके उसको करना चाहिए। उसको हिंदी कहते हैं, शब्द आपने नाम सुना होगा, फेयर यूज़। तो फेयर यूज़ की भी एक अपनी परिभाषा है। तो कई बार हमको चीज़ों को समझाने के लिए बहुत सारे उदाहरण लेने पड़ते हैं, तब हमको उसका प्रयोग करना पड़ता है। तो आपका इंटेंशन सही होना चाहिए, फेयर यूज़ की श्रेणी में आना चाहिए, उसकी लिमिट क्या है, ये सब चीज़ें आपको ज़रूर पता होना चाहिए, सीखना चाहिए। तो ये सब तरीके हैं। और इसके फिर मैं बता रहा हूँ महत्व, इंपॉर्टेंस क्या है भाई, किसी की क्रिएटिविटी को बचाना, उसके अधिकारों को संरक्षित करना, उसको कॉपीराइट उसका जो कोई नकल ना करने देना, ठीक है, इस तरीके की सारी चीज़ें हैं। तो ये आप लिख सकते हैं, उसके जो इम्पोर्टेंस या महत्व है उसके हेडिंग में ये पाँच छः पॉइंट आप आराम से लिख सकते हैं यदि आपने इतना समझ लिया है। तो ये बच्चों नौवां चैप्टर पूरा फिनिश हो गया है। और इस तरीके के एक आध उदाहरण और, जैसे सॉफ्टवेयर डाउनलोड करके हम किसी कंपनी का प्रयोग कर रहे हैं या जो पहले बहुत चलता था, अब तो देखिए बंद हो गया एकदम से। जो मूवी पिक्चरें आती, पिक्चर्स होती थी, उनकी सीडी डीवीडी बाज़ार में मिलती थी, पंद्रह पंद्रह बीस बीस रुपए की खरीद के लोग ला करके वीसीआर में या घर में डी डीवीडी प्लेयर में लगा लगा देखते थे। तो ये सब एक उदाहरण है। ऐसे बहुत सारे उदाहरण होते हैं। मैंने कुछ ऐसे उदाहरण लिए हैं जो आप अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में देखते होंगे आसपास अपने होते हुए। तो ये सब हैं और इन पर कानून बहुत धीरे धीरे सख्त हो रहा है। अब ज़्यादा चर्चा मैं नहीं करूँगा, वीडियो लंबा हो जाएगा। मैं आप उम्मीद करता हूँ कि परीक्षा में समझने, लिखने और खुद की समझ के हिसाब से आपको काफ़ी नॉलेज मिल गया होगा और आप परीक्षा में तो अब कुछ भी पूछ लिया जाएगा इससे संबंधित, आप उसका उत्तर दे पाने में सक्षम होंगे। तो शुभकामनाओं सहित आज के इस वीडियो को मैं यहीं समाप्त करता हूँ। Thank you very much. आप सभी का दिन शुभ हो।